इस वीडियो में हम सीखेंगे backward counting के बारे में backward counting उल्टी गिंती को कहते हैं जैसे कि आप जानते हैं कि सीधी गिंती या forward counting कैसे होती है इस तरह से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और इसी तरह से आगे चलते जाते हैं इसको कहते हैं forward counting या cd गिनती यानि किसी भी दिये हुए नंबर से शुरू करके आगे की तरफ गिनते जाने को क्या कहते हैं forward counting या cd गिनती कहते हैं जबकि अगर मैं आखरी नंबर से शुरू करूँ यानि अगर मैं इस तरह से करूँ कि 5, 4, 3, 2, 1 तो फिर ये क्या कहलाएगा ये backward counting कहलाएगी यानि उल्टी गिनते इसमें हम आखर वाले नंबर से शुरू करते हैं और पीछे की तरफ चलते जाते हैं backward counting को सीखने के लिए एक example लेते हैं ये आपके सामने एक train है और इसके एक डबबे के उपर मैंने लिख दिया 10 अब आपने क्या करना है 10 से backward आपने 10 steps काउंट करना है और यहां पे लिख देना है 10 है तो 10 से पहले वाला नंबर कौन सा आएगा 9 इसके बाद 9 से पहले वाला नंबर 8 से पहले क्या आएगा 7 इसी तरह 7 से पहले 6 6 से पहले आएगा 5 5 से पहले 4 4 से पहले आएगा 3 3 से पहले 2 और 2 से पहले 1 तो यह क्या कहलाएगी बेक वर्ड काउंटिंग जिसमें हम सबसे बड़े नंबर या आखिर वाले नंबर से शुरू करते हैं और एक एक स्टेप पीछे की तरह आते जाते हैं तो इसको कहते हैं बेक वर्ड काउंटिंग एक और एक्जेंपल करते हैं यहां पे नंबर लिखा हुआ है 15 और 15 से पीछे आपने काउंट करते जाना है यहां तक तो 15 से पहले वाला नंबर कौन सा होगा 14 15 से पहले आएगा 14 और 14 से पहले यह हम बेक वर्ड काउंटिंग करें 15 14 13 13 से पहले 12 15 14 13 12 और 12 से पहले 11 11 12 और 11 से पहले क्या आएगा 10 10 11 10 और 10 से पहले 9 9 से पहले कौन सा नंबर होगा 8 होगा 8 और उससे पहले 7 और उससे पहले आएगा 6 तो यह बेक वर्ड हमने काउंटिंग की 15 14 13 12 11 10 9 8 7 और 6 15 से 6 तक हमने बेक वर्ड काउंटिंग की अब हम कुछ एक्सरसाइज करते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है काउंट 4 स्टेप्स बेक वर्ड फ्रॉम 9 यानि हमने 9 से स्टार्ट करना है और कितने स्टेप्स आगे बेक वर्ड जाना है 4 स्टेप्स तो यहाँ पे लिखते हैं 9 और 9 से हमने पीछे की तरफ जाना है 4 स्टेप्स यानि 1 स्टेप 2, 3 और 4 स्टेप्स तक हमने जाना है तो 9 से पहले कौन सा नंबर आएगा 8 यहाँ हम लिखते हैं 8 और 8 से पहले 7 से पहले कौन सा आएगा 6 यह हम पीछे की तरफ चलते जा रहे हैं 6 से पहले आएगा 5 तो इस तरह से हमने 4 स्टेप्स बेकवर्ड 9 से चलते वे 5 तक आ गए हैं 9, 8, 7, 6, 5 यह क्या है बेकवर्ड काउंटिंग है अगला क्योंशन देखते हैं काउंट 7 स्टेप्स बेकवर्ड फ्रॉम 20 अब हमने 20 से स्टार्ट करना है और कितने स्टेप्स पीछे जाना है 7 स्टेप्स तो सबसे पहले यहाँ पे लिखते हैं 20 अब 20 से पहले कौन से नंबर आता है जिसके बाद 20 आए 19 क्योंकि 19 के बाद 20 आता है तो 20 से पहले कौन से नंबर है 19 है और किस नंबर के बाद 19 आता है 18 के बाद इसलिए 18 और फिर 18 के बाद यह 19 तो 18 से पहले कौन से नंबर है 17 18 से पहले है नंबर 17 और 17 से पहले 16 16 से पहले कौन से नंबर आएगा 15 और 15 से पहले 14 और 14 से पहले कौन से नंबर आएगा 13 तो हमने काउंट किया 20 से 7 स्टेप्स बैकवर्ड तो यह क्या बन गया 20 19 18 17 16 15 14 और 13 तो आज हमने पढ़ा बैकवर्ड काउंटिंग के बारे में 15 15 16